दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। केजरीवाल जी डर गए हैं और डर करके क्या कह रहे हैं कोर्ट में, मैं तो ED के पास चला जाऊं, केजरीवाल का पक्ष, बशर्ते हमको अरेस्ट ना करें, हमको जेल ना भेजें, इस चीज़ का। और देखिए, जिस समय संजय सिंह, manish sisodia, इनकी अरेस्टिंग की संभावना थी, Satyendar Jain की, विजय नायर की, तब क्या कहते थे, जेल जाने से नहीं डरते हैं। तब ये कहते थे जेल जाने नहीं डरते हैं, ED का सामना करेंगे, CBI का सामना करेंगे, तब ये कहते हैं। अभी संजय सिंह के यहाँ जब ED का वो फोर्स गई, उस समय इन्होंने उनको समझाया कि नहीं, सामना करो, जबकि संजय सिंह निकल सकते थे। तो ये पोजीशन अपना खुद बचना चाहते हैं अरेस्टिंग के उसमें, अपने सारे साथियों को इन्होंने अपनी खास के कविता जी को, सुकेश चंद्रशेखर ने कहा भी है इनके लिए कि केजरीवाल जी की बेहद खास, वो भी जेल चली गई। और सुकेश चंद्रशेखर उन सबका इंतजार कर रहा, कह रहा है welcome, आप लोग आइए, और पूरी मंडली बने, पूरा क्लब बने। तो तिहाड़ क्लब बनने वाला है, जिसमें केजरीवाल, बस केजरीवाल इतने होशियार हैं, जाना नहीं चाहते। अब देखिए हाई कोर्ट चले गए, अभी लोअर कोर्ट में इनके ऊपर ED के सम्मन के दो मुकदमे थे, उस पर क्या किया कि ये सेशन चले गए और सेशन से भी संतुष्ट नहीं हुए तो हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट में इन्होंने कल दायर किए और आज पता चला कोर्ट ने बहुत तगड़ा जवाब दिया है। ये देखिए Arvind kejriwal जी, और ये दिल्ली हाई कोर्ट में पहुंच गए। अब डर ये लग रहा है कि डर से भगोड़ा ना बन जाएं, ये बिल्कुल भगोड़ा बन गए। लोग भगोड़ा नहीं कहते, क्यों नहीं जा रहे ED के सामने से, क्यों भाग रहे हैं, क्यों भाग रहे हैं। सबको कहते थे कि जेल बहुत अच्छी व्यवस्था कर दी है हमने और जेल जाने से घबराना नहीं, सब लोग तैयार रहो। सबको जेल भेजना चाहते, खुद जेल जाने पे, और ED से साफ कहना है कि हमको बंद तो नहीं हो जाएंगे। ये आप समझ लीजिए, इतना बड़ा लीडर और इतना डरपोक लीडर, यही पोजीशन इन्होंने वो की थी। और आपको बताना है एक चीज इनकी और छिपी रही, जिस समय लोकपाल बिल वाला रामलीला मैदान में जो कांड हुआ था, पुलिस ने एकदम से एंट्री की थी, तो इनके लिए ही बताया जा रहा है ये भी भाग गए थे, ये निकले नहीं थे। अब यही पोजीशन इनकी यहाँ हो रही है। अब देखिए सुशांत सिन्हा ने भी इनसे कहा है, तो असल वजह गिरफ्तारी का डर थी। manish sisodia, संजय सिंह, Satyendar Jain, सबको गिरफ्तारी से डरने का नहीं बोलने वाले ये केजरीवाल जी कहते थे डरने का नहीं है, मनीष सिसोदिया से भी यही बोले, संजय सिंह से बोले, संजय सिंह की वाइफ से बोले, संजय सिंह के पिताजी बोले, डरने का नहीं है। और बताओ, जेल जाने दिया इन्होंने, जेल जाने दिया कविता। अब आप समझ लीजिए ये स्थिति है कि कविता के पिताजी का राजनीतिक कैरियर खत्म हो गया, मुख्यमंत्री पद से बेचारे उतार के फेंक दिए गए के कविता, चूंकि इनका साथ हुआ केजरीवाल ने, और के कविता बेचारी जेल चली गई। किसकी वजह से? इनका जहां जहां साया पड़ा है वहां वहां सत्यानाश हो गया। आप समझ लीजिए वहां वहां सत्यानाश हो गया। इन्होंने पार्लियामेंट में किया, अब उसमें दिल्ली बिल पे तो क्या हुआ, तब से विपक्ष जीत ही नहीं पा रहा, पनप ही नहीं पा रहा। जब से इंडी गठबंधन से आए तब से पनप ही नहीं पा रहा। आप समझ लीजिए, आप भी इन्होंने दिल्ली में समझौता कर लिया, कहीं भी कार्यकर्ता आपका Congress के साथ ही नहीं, हर जगह आपसे बता रहे हैं इनके हाथ में भस्मासुर की लकीर है, ऐसा सब लोग कहते हैं। अब देखिए क्या तो असल वजह गिरफ्तारी की डर थी। मनीष सिसोदिया, संजय सिंह, Satyendar Jain सबको गिरफ्तारी का डरने का नहीं, ये बोलते थे अभी तक केजरीवाल। बोलने वाले केजरीवाल आज हाई कोर्ट में कह रहे हैं कि ED सम्मन पर तभी जाएंगे जब तय हो कि गिरफ्तारी नहीं होगी या कोर्ट आदेश दे दे कि कोई एक्शन ना होगा, जो भाई लोग जेल चले गए। अब ये क्या कह रहे हैं कि मैं तो तैयार हूँ ED के गिरफ्तारी ना हो। बताइए कितनी बड़ी बात है। ये कह रहे हैं कोई अपराधी अगर कहे हम तो तैयार हैं मगर हमसे सामान बरामदगी ना हो, ये ना पूछा जाए क्या क्या वो किया था, क्या अपराध, ये ना पूछा जाए। आप देखिए ये स्थिति है। हाई कोर्ट ने कहा है कि तीसरे महीने के तीसरे सप्ताह के आखिरी पे आने के लिए इनको डेट दी है। अब आपको एक चीज़ और क्लियर कर दें कि आज मार्लेना जी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें कहा कि ED ने इनको नोटिस किया, इनसे जवाब मांगा, जबकि ऐसा नहीं है। आपको बता दें कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल जो वहाँ पे गए मिस्टर राजू जी, उन्होंने उनसे बात की और ये कहा कि ये गलत है और जो ये आर्गूमेंट दे रहे हैं ये मनीष सिंघवी जी और साथ में उनके साथ विक्रम चौधरी जी, मैं इससे सहमत नहीं हूँ और मैं इनकी बात का जवाब दूंगा, इनके उसका बात का जवाब, ये उन्होंने कहा मैं जवाब दूंगा, तो जब जवाब देंगे तो नोटिस देना, नोटिस का ही जवाब देंगे, तो ये कहा है। और मार्लेना जी उस शब्दों को तोड़ मरोड़ के कैसे कर रही हैं, वो कह रही हैं कि उनको नोटिस इशू किया गया, जवाब देने के लिए कहा गया, उनको तलब किया गया और उनके कटघरे में खड़ा किया गया, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। और आपको हम क्लियर कर दें कि इसमें आज कोर्ट ने एक बात और इनको बोली है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हाई कोर्ट ने कहा है कि दिल्ली हाई कोर्ट ने केजरीवाल जी से कहा है, you are a citizen of this country, you are only citizen of this country. आप भारत के सिर्फ नागरिक हैं, भारत के नागरिक हैं, इस बात को आप जानें। मतलब बहुत बड़ी बात एक पढ़े लिखे आदमी से ये कह दिया गया कि आप मतलब भारत के नागरिक हैं। इसका मतलब ये है कि आप समझ लीजिए, अगर किसी से कहा जाए कि आप याद रखिए कि आप भारतीय भी हैं, अगर ये बात कहें आप ये याद रखिए कि भारतीय भी हैं आप। You are citizen of this country, the summon is in your name, why do not you join the proof. कि आप सम्मन पे क्यों नहीं, आपके नाम से सम्मन है और आप क्यों भाग रहे हैं, क्यों नहीं उसके आप जांच का आपको सामना करना ही पड़ेगा। ये उन्होंने स्पष्ट शब्दों में आज कहा। इन सब के बावजूद भी इनके जेब जू नहीं रेंग रही है। आज ये भी कहा हाई कोर्ट ने, आपको जांच का सामना क्यों नहीं कर रहे हैं और आप जवाब को आपको देना ही पड़ेगा। मतलब हाई कोर्ट ने स्पष्ट कह दिया केजरीवाल ग्रुप से कि आप जांच का सामना क्यों नहीं कर रहे हैं और क्यों जवाब तो आपको हर हाल में देना ही पड़ेगा। इससे बड़ी क्या बात है, हाई कोर्ट ने इनको सबक दे दिया। जो इनकी डेट है, सम्मन की डेट, जो मार्लेना जी और पाठक कह रहे हैं इनके कि वो जो उसमें कोर्ट ने इनको झाड़ा है और सम्मन को अवैधानिक और गैर कानूनी कहा, इससे साफ है कि ऐसा कुछ भी नहीं कहा, उल्टा इनको झाड़ा है कि आपको जांच का सामना करना ही पड़ेगा और जवाब आप क्यों नहीं दे रहे हैं, जवाब मतलब ED के प्रश्नों का जवाब क्यों नहीं दे, तो इनको देना पड़ेगा। दूसरा उन्होंने कहा अदालत में पेश होके अब है क्या इस जगह, आप देखिए ये खुद को कोर्ट और संविधान से ऊपर समझते हैं। Arvind kejriwal जी की जो स्थिति है वो तो हाई कोर्ट ने कहा था, मगर अब आप देखिए क्या स्थिति, इससे एक चीज़ निकल रही है कि केजरीवाल और आप पार्टी की कितनी मतलब एक बैड हैबिट हो गई है कि ये लोग खुद को कोर्ट और संविधान से ऊपर समझते हैं। जब चोरी नहीं की तो जांच से सहयोग कीजिए और क्लीन चिट लीजिए, और अगर चोरी की है तो सज़ा तो भुगतनी ही पड़ेगी। अब अगर आपने गुनाह नहीं किया है तो क्यों आप क्यों नहीं जा रहे हैं? इसका मतलब यह है कि चोर ही डरता है अगर किसी की गलत मानसिकता है। ये खुद पहले कहते थे, जब लोकपाल बिल आया था तो कहते थे कि अब मैं ये करूँगा, इनके खिलाफ वो जांच होगी। ये लोग क्यों नहीं जाते CBI के पास, ED के पास? और अगर गुनाह नहीं किया तो जाएं, सामना करें।
और यही आप समझ लीजिए कि शीला दीक्षित के पीछे पड़े रहे। इन्होंने नेहरू खानदान के लिए भी काफ़ी कुछ कहा, लालू यादव के लिए कहा, मुलायम सिंह के लिए कहा, सब पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए, सब के लिए कहते थे ED का या CBI का क्यों नहीं ये सामना कर रहे हैं। आज हाई कोर्ट ने ये भी पूछा कि आप ED के सामने क्यों नहीं हाजिर हो रहे हैं, क्यों नहीं पहुंच रहे हैं, आपको जवाब देना होगा, आप क्यों नहीं पहुंच रहे हैं। जब हाई कोर्ट ने पूछा जस्टिस ने, तो सिंघवी साहब तुरंत क्या कहते हैं, तुरंत बोले कि साहब तैयार हैं अगर उन्हें अरेस्टिंग से संरक्षण मिल जाए। कितनी बड़ी बात है, एक गुनहगार आदमी ये कहे कि अरेस्टिंग से मुझे संरक्षण मिल जाए। कल को पता चला कि कोई बहुत बड़ा गुनहगार और वो अदालत में ये कहे, मान लीजिए निठारी कांड हुआ, अगर उसका अपराधी ये कहता कि सर मुझे अदालत से संरक्षण मिल जाए, अदालत संरक्षण ऐसे मामलों में क्या संरक्षण देगा? इतने बड़ा घोटाला जिसमें 100 करोड़ रुपए मोटा मोटा इनके लोगों ने स्वीकार किया, सुकेश चंद्रशेखर बतला रहा है, इन्हीं का अरोड़ा बता रहा है कि मैंने 2 करोड़ रुपए दिए, सब बातें, और वो व्यक्ति संरक्षण मान रहा अदालत से, वो ED के पास नहीं जा रहा है, मतलब कोई अरेस्टिंग की बात नहीं है, कोर्ट तो दूर रहा है, ED के पास जाने से डर रहा। इसका मतलब गुनहगार है, ये चाह रहे हैं जब तक सत्ता हम कर लें तब तक हाजिर रहें। आज जब इन्होंने ये कहा कि संरक्षण मिल जाए तो पेश होने के लिए तैयार है, मतलब इतने VVIP हैं कि इनको मिले और किसी को अभी तक नहीं मिला ये संरक्षण, ये आज तक और किसी को नहीं, इनके लिए स्पेशल है चूंकि ये सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे। ED की तरफ से आपको आज सॉलिसिटर जनरल SB Raju थे, उन्होंने क्या कहा कि साहब याचिका की सुनवाई जो है सुनवाई योग्य नहीं है, हम जवाब देंगे। अब जो अप्रैल के लास्ट वीक के लास्ट दिन इसकी तारीख पड़ी है, मगर उस बीच में आपको हम क्लियर कर दें जो सम्मन है वो यथावत रहेगा, उसके लिए कोई आदेश नहीं हुआ। आप पार्टी लगातार उसके लिए गलत बोल रही है। और उन्होंने ये भी कहा SB Raju जी ने, गिरफ्तारी से डरने का नहीं है, ये पहले भी manish sisodia, Satyendar Jain और संजय सिंह, इन सब की गिरफ्तारी पे कुछ भी नहीं बोले, कुछ भी नहीं बोले। आज अभिषेक मनु सिंघवी के साथ विक्रम चौधरी भी थे, जिन्होंने भी उनके साथ बोला। और सबसे जो आज बात रही वो प्रेस कॉन्फ्रेंस इन्होंने कराई संदीप पाठक से। संदीप पाठक ने आज ऐसा बोला है कि तूफान आ जाएगा अगर जेल में डाला गया, तूफान आ जाएगा। आपको बता दें केजरीवाल ने बुलाया और हड़काने की कोशिश की है लोगों को, मतलब कि बहुत बड़ा तूफान आ जाएगा। आपको बता रहे हैं छत्तीसगढ़ में अरेस्टिंग हुई और छत्तीसगढ़ के अलावा झारखंड के चीफ मिनिस्टर की भी अरेस्टिंग हुई, कहीं कोई तूफान नहीं आया, तमाम लोग हुए। संजय सिंह के यहाँ गए, बाकायदे शाम तक वहाँ पे फोर्स रहा, ED रहे, कोई तूफान नहीं आया। ये तूफान ला रहे हैं अपने लिए। अब आप समझ लीजिए सब कुछ ये अपने लिए इनका। यही वजह है कि आप देखेगा इनका पतन और ये सलाखों में होंगे। होली निश्चित तौर पे एक क्लब बन गया है। सुकेश साहब ने, इनके जो गुरु जिन्होंने पैसा कराया उन्होंने एक क्लब बना दिया तिहाड़ में। ये भी वहाँ पे होली में, होली के दिन दिल मिल जाते हैं, रंग खिल जाते हैं।